नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप में से अधिकतर लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते होंगे कि तुर्की को इस पूरी दुनिया में एक मॉडर्न मुस्लिम कंट्री के तौर पर जाना जाता था, लेकिन जब से वहाँ के राष्ट्रपति erdogan बने हैं तब से उस देश में बहुत से ऐसे बदलाव हुए हैं जिस कारण से इस देश की दुर्दशा बहुत जल्दी हो सकती है, या यूँ कहें कि इस देश पर भी बहुत जल्दी कट्टरवादी और जिहादी लोगों का कब्जा हो सकता है। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं राष्ट्रपति erdogan के द्वारा किए गए पांच ऐसे कामों के बारे में जिसके कारण से आने वाले दिनों में तुर्की भी एक जिहादी और कट्टर इस्लामिक देश के तौर पर उभर सकता है और इसकी दुर्दशा भी अफगानिस्तान, इराक और अन्य अरब देशों की तरह हो सकती है। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना video. नंबर एक, erdogan की हुकूमत से पहले भी तुर्की में बहुत सी मस्जिदें थी, लेकिन वो मस्जिदें एक सीमित संख्या में थी। लेकिन erdogan के आने के बाद साल 2002 से लेकर के साल 2013 के बीच लगभग 17,000 मस्जिदों का निर्माण किया गया। इसके साथ साथ ऑटोमन एम्पायर के समय की मस्जिदों की भी रिपेयरिंग कराई गई। नंबर दो, तुर्की के अंदर हिजाब पहनने पर पूरी तरह से प्रतिबंध था, लेकिन erdogan की सरकार ने हिजाब पर से प्रतिबंध हटा लिया। साल 2015 में पहली बार किसी महिला जज ने कोर्ट के अंदर हिजाब पहना था। नंबर तीन, erdogan की हुकूमत आने के बाद इस्लाम की ट्रेनिंग देने वाले स्कूलों में लगभग 10 गुना ज़्यादा दाखिले कराए गए। साल 2002 में यही संख्या लगभग पैंसठ हज़ार के आसपास थी, जो कि आगे बढ़ के एकदम से 7 लाख के आसपास पहुंच गई। नंबर चार, erdogan की हुकूमत आने के बाद सभी स्कूलों में इस्लाम की तालीम को अनिवार्य किया गया। यहाँ के सभी स्कूलों को इस बात का निर्देश दिया गया कि वो अपने स्कूल में इस्लाम की तालीम को अनिवार्य करें और इसका सख्ती से पालन किया जाए। नंबर पाँच, erdogan की हुकूमत से पहले तुर्की में कुरान पढ़ने के लिए 12 साल की आयु का होना अनिवार्य था, लेकिन erdogan ने इस कानून को भी खत्म कर दिया, जिसके बाद 12 साल से कम उम्र का बच्चा भी अपने जीवन में कुरान पढ़ने लगा। इन सब चीज़ों को देख करके एक बात तो कही जा सकती है कि राष्ट्रपति erdogan तुर्की को एक कट्टर इस्लामिक देश बनाना चाहते हैं और आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो भी देश कट्टर इस्लाम की विचारधारा पर चलता है, आखिरकार उसका अंत में क्या हाल होता है।